राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की तुलना नहीं की जा सकती। राहुल गांधी बहुत इंटेलेक्चुअल है और बहुत ज़्यादा वो नेशनल और इंटरनेशनल इश्यूज़ पे काम करने वाले व्यक्ति हैं और वो नेशनल पॉलिटिक्स के एस्पेक्ट से काम करते हैं। वो स्टेट या लोकल और इस पे, इसके बीच में वो पढ़ते भी नहीं है। तो इसलिए मुझे लगता है कि राहुल से और प्रियंका की कोई तुलना नहीं है। मतलब ये ज़मीन आसमान का अंतर है। प्रियंका उनके आगे न नॉलेज में टिकती हैं, न दूसरी चीज़ों में टिकती हैं। प्रियंका ने जमीनी इसलिए चीज़ें सीखी हैं क्योंकि वो अपने पिता के साथ में रेगुलर रही, वो हिंदुस्तान में ही रही और उन्होंने जिस तरीके से अपनी माँ का निर्वाचन क्षेत्र संभाला, इवन अपने भाई का भी निर्वाचन क्षेत्र संभाला। तो आप ये समझिए, राहुल गांधी के साथ ज़िम्मेदारी है कि उन्हें तमिलनाडु के भी उसको देखना है और श्रीनंगा पट्टम में क्या हो रहा है वो भी जानना है और पौंडीचेरी में क्या हो रहा है वो भी जानना है और श्री श्रीनगर में क्या हो रहा है वो भी जानना है और न्यूयॉर्क में क्या हो रहा है या लंदन में क्या हो रहा है उस पर भी डिस्कस करना है। तो प्रियंका का दायरा छोटा है, पहली बात। दूसरी चीज़ ये है कि प्रियंका पब्लिक से कनेक्ट बना रही है, प्रियंका स्टेट की पॉलिटिक्स कर रही है और स्टेट की पॉलिटिक्स में आपको ये कनेक्शन बनाने पड़ेंगे। आप देखिए, क्या आपने कभी अखिलेश यादव को नेशनल और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पे चर्चा करते देखा या एक भी शब्द बोलते देखा? आपने बाकी और जो लीडर्स हैं स्टेट लेवल के, उनको किसी को देखा? नहीं, वो स्टेट्स के ही सब्जेक्ट पे। तो उसी तरीके से प्रियंका को एक स्टेट दिया गया है, वो स्टेट, हाँ ये बात बिल्कुल सही है कि वो स्टेट दिया गया जहाँ पर कांग्रेस की जड़ें लगातार खत्म हो रही थी। तो कुल मिलाकर के जहाँ कांग्रेस खत्म हो रही थी और जहाँ कांग्रेस का वोट बैंक लगातार दूसरे दलों में शिफ्ट हो रहा था, तो इन सब स्थितियों में कांग्रेस वहाँ पर बचाना उनके लिए चुनौती हो गई, क्योंकि राहुल गांधी कांग्रेस की विचारधारा पर काम कर रहे हैं और प्रियंका गांधी उसके जमीनी आधार पर काम कर रही है। अब जैसा बताया सिद्धार्थ ने भी बताया और प्रोफेसर साहब ने भी बताया, मैं उसी पे आता हूं कि आप एक चीज देखिए कि प्रियंका गांधी ने पहले कनेक्ट बनाया। 2017 के समय में वो, सॉरी 2019 के समय में वो सिर्फ ये बोल रही थी मैं अपने भाई और उसको माँ के निर्वाचन क्षेत्र के लिए ही काम करूँगी, और उन्होंने उस पर काम किया। उसके बाद वो सक्रिय हुई स्टेट की पॉलिटिक्स में। जब उन्हें आधा आधा बांटा गया था, मुझे याद है उत्तर प्रदेश आधा दिया गया था सिंधिया को और आधा इन्हें, तो उस स्थिति में आप देखिए प्रियंका ज्यादा सक्रिय नहीं और सिंधिया ने ऊपरी बस सतही काम किया। उन्होंने जो उनके ग्वालियर से सटे हुए इलाके हैं वहाँ पर भी कोई काम नहीं किया था। तो ये सारी चीजें आई। अब प्रियंका को समझ में आ गया जमीन पे उतरने के बाद में कि उत्तर प्रदेश में असलियत में जमीन ही खत्म हो चुकी है कांग्रेस की, और ऐसी स्थिति में इसे जमीन बनाना है, इसे उपजाऊ करना है, इसे जोतना भी है, बोना भी है और सिंचाई भी करनी है, निकाई भी करनी है और उसके बाद में फसल भी काटनी है। तो अब प्रियंका गांधी ने उस पर काम शुरू किया है। उसके लिए जरूरी क्या था? जाति पे दूसरी पार्टियां, तमाम सारी पार्टियां काम कर रही थी, धर्म पे दूसरी पार्टियां काम कर रही थी, ऐसे ऐसे में गुंजाइश कहाँ थी? ना तो वो धर्म के आधार पे कोई बड़ी दल बन सकती है, ना कोई वो बना सकती है, उसकी लड़ाई नहीं लड़ सकती। वो जाति के आधार पे भी लड़ाई नहीं लड़ सकती, क्योंकि कांग्रेस कभी भी जातिवाद के वोट बैंक पे आधारित नहीं रही। तो अब ऐसी स्थिति में कांग्रेस के लिए अपनी जगह बनाने के लिए कहाँ मिलता है? तो वहां मिलता है कि मुद्दों पे हम करेंगे। अब मुद्दे क्या थे? एक महिला बड़ी मुद्दा है, प्रियंका गांधी खुद में भी महिला है, तो उन्हें महिलाओं की एक जो लीडरशिप डेवलप करने का मौका था वो है। तो अभी चूंकि वो यूथ और उसको कनेक्ट करती हैं, तो ऐसी स्थिति में उन्होंने कॉलेज और स्कूल के बच्चों को, लड़कियों को जोड़ने की गुंजाइश देखी, उस पर काम किया। उन्होंने लड़कियों के साथ हो रहे अत्याचार और अपराध पर फोकस किया। उन्होंने किसानी और दूसरे से जुड़े मुद्दों पे फोकस किया। उन्होंने बाकी जो कनेक्ट थे उसको लेकर के किया। तो इसका असर ये हुआ कि कांग्रेस कहीं ना कहीं दिखने लगी। जो कांग्रेस चर्चा में नहीं थी वो आज कांग्रेस भले ही कितनी सीटें जीते या न जीते वो अलग विषय है, लेकिन एक मजबूत स्थिति में आ गई। आप एक चीज देख लीजिए, 2017 के चुनाव को आप देख लीजिए, 2012 में समाजवादी पार्टी 26 परसेंट के करीब वोट पाई थी और उसके बाद में जो बहुजन समाज पार्टी है वो इसी के ढंग से थी, करीब इक्कीस इक्कीस के आसपास थी। और उसके अलावा कांग्रेस पार्टी 11 परसेंट वोट पे थी। भारतीय जनता पार्टी जो है चौदह पंद्रह परसेंट के वोट पे थी। आप इन सब स्थितियों में यदि आप देखेंगे तो किस तरह से एकदम से सब कुछ जंप किया। भारतीय जनता पार्टी 24 परसेंट से अधिक वोट एकदम से गेन कर गई और बढ़ गई और वो जाकर के उसने सरकार बना ली। समाजवादी पार्टी का तीन साढ़े तीन परसेंट के करीब वोट घटा, लेकिन कांग्रेस पार्टी का छह परसेंट के करीब, साढ़े पांच परसेंट वोट घटा। आप देखिए कि जिस कांग्रेस पार्टी के पास थोड़ा वोट था और वो घट के छह परसेंट पे रह गया। तो इन सब स्थितियों में आप कांग्रेस को कैसे उसका सर्वाइवल हो, तो उसके लिए दो चीजें जरूरी थी। एक तो कि कांग्रेस पार्टी में क्यों वोट नहीं आया था, उस समय ट्रांसफ़र नहीं हुआ दूसरे दल का। इन सारे मुद्दों पे जब हम गौर करते हैं तो ये लगता है कि कांग्रेस से जो सिंपैथी भी रखते हैं, बहुत सारे लोगों ने इसलिए वोट नहीं दिया था क्योंकि वो समाजवादी पार्टी के साथ लड़ रही थी। कुछ और जैसा कि प्रोफेसर साहब ने बताया कि तमाम सारे ऐसे इलाके हैं जहाँ पर दबंग जो है यादव बिरादरी से हैं, तो ऐसी स्थिति में वो लोग जो है दलितों को पीट देते हैं, कई जगह ब्राह्मणों को पीट देते हैं, कई जगह और होता है। तो इन सब स्थितियों में लोगों को लगा कि अरे उन्हीं के साथ खड़े हैं तो फिर क्या वोट दें। तो ये सारी स्थितियाँ रही जिनके कारण वोट बैंक जो है घटा। तो ऐसी स्थिति में अब कांग्रेस पार्टी के पास में ऑप्शन क्या था खड़े होने के लिए? यही था कि वो इन सबसे इतर चले और अपनी राह अलग बनाए और वो मुद्दों पे लड़े, वो महँगाई पे लड़े, वो भ्रष्टाचार पे लड़े, वो किसानी पे लड़े, वो महिलाओं को लेकर के लड़े। और जब इन सारी चीजों के जो ये ऑप्शंस उसके सामने आए तो ऐसी स्थिति में प्रियंका के पास यही ऑप्शन था और इस ऑप्शन पे जब वो चल रही हैं तो आज उन्हें लगातार सपोर्ट मिल रहा है। एकदम से ट्रेमेंडस कोई चेंज नहीं आएगा, लेकिन इसका असर बहुत बड़ा है और इससे सबसे बड़ा फायदा समाजवादी पार्टी को हो रहा है, आप जान लीजिए, क्योंकि कांग्रेस पार्टी वो वोट गेन कर रही है जो उससे तो हट गया था, लेकिन समाजवादी पार्टी या किसी और में नहीं गया था, वो चला गया था भाजपा के पास। यदि वो भाजपा से वापस आता है तो ऐसी स्थिति में समाजवादी पार्टी के लिए खड़े होने का एक अच्छा अवसर मिलता है। यदि बहुजन समाज पार्टी से कुछ भी वोट एक परसेंट, आधा परसेंट, दो परसेंट जो भी टूटता है, यदि वो टूटेगा और कांग्रेस पे आएगा तो उसका फायदा किसको होगा? समाजवादी पार्टी को होगा। तो कांग्रेस पार्टी जहाँ जहाँ पर भी स्ट्रांग करेगी, क्योंकि वो यादवों का वोट नहीं काट सकती, वो पिछड़ों का वोट नहीं काट सकती है, तो ऐसी स्थिति में, और वो मुसलमानों का भी वोट नहीं काट सकती बहुत, वो सिर्फ उसी मुसलमान का काटेगी जो कांग्रेस के साथ में एक लंबे अरसे तक या तो रहे हैं और या फिर वो बहुजन समाज पार्टी के साथ चले गए, तो उस वोट को वो ट्रांसफर कर लेगी, लेकिन वो समाजवादी पार्टी का वोट नहीं काट पाएगी। तो ऐसी स्थिति में प्रियंका का जो ये जितना बेहतर वो लड़ेंगी उतना समाजवादी पार्टी का सरकार बनाने की तरफ ग्राफ बढ़ेगा। और ये होना हो सकता है कि कुछ सीटों ईटों का कुछ वो होगा तो भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बाहर रखने के लिए वो एक हो जाएँगे। तो ऐसी स्थिति में भी सरकार समाजवादी पार्टी बनाती है, तो ये एक बेहतर है। और इस बेहतर ऑप्शन में अब यदि मान लीजिए, जैसा रवि जी बता रहे थे, मैं मान लेता हूँ उस बात को कि यदि वो वोट ट्रांसफर नहीं होता है तो भाजपा वाला वोट सपा को नहीं आएगा।
भाजपा वाला वोट या तो साइलेंट बैठ जाएगा या इधर उधर हो जाएगा। तो आप ये समझिए उससे नुकसान होगा। यदि वो बैठ गया तो भी फ़ायदा सपा को नहीं मिलेगा। तो दो चीज़ें चाहिए। एक तो भारतीय जनता पार्टी का वोट टूटे और वो टूट के साइलेंट ना बैठे, बल्कि इन विपक्षी दलों में चाहे सपा को जाए, चाहे कांग्रेस को जाए, ना बसपा को जाए, वो इन्हीं दोनों दलों में जाना चाहिए। बसपा के ऊपर भी भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि बसपा हमने इतिहास में देखा है कि बसपा बार बार जो है अंत में जाकर के सरकार बनाने के लिए भाजपा से गठजोड़ करती है, लेकिन ना तो कांग्रेस कर सकती है और ना सपा कर सकती है। तो ऐसी स्थिति में ऑप्शन क्या है? या तो सपा है या कांग्रेस है। तो उस स्थिति में जो भाजपा से टूट के नहीं जाना चाहते हैं सपा, वो कांग्रेस आ जाएँगे। और नहीं, यदि वो जाने को तैयार है तो और अच्छा है। तो ये दोनों चीज़ें बनेंगी और इस कॉम्बिनेशन से भी यदि ये बेहतर कॉम्बिनेशन खड़ा हो गया तो उस स्थिति में भी वहाँ पर नॉन बीजेपी गवर्नमेंट अखिलेश के नेतृत्व में बनती दिखती है, यदि इस स्थिति में वो चला।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ न्यूज नशा।